नमस्कार, मैं Shiv Sagar Saxena एक बार फिर आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel success with SAGAR पर। विज्ञान की कक्षाओं के क्रम में यह दूसरा वीडियो लेक्चर है। इससे पहले वाले लेक्चर वीडियो में आपने समझा कि विज्ञान क्या होता है, विज्ञान की कुछ परिभाषाएँ समझी, विज्ञान को कितने भागों में बांटा गया है, अर्थात प्राकृतिक विज्ञान या सामाजिक विज्ञान, और किस किस विज्ञान के अंतर्गत किस किस का अध्ययन किया जाता है। तो पहला लेक्चर मैं समझता हूँ आपको अच्छे समझ में आया होगा। तो आज से शुरू करते हैं फिजिक्स अर्थात भौतिक विज्ञान। ये जानेंगे इस लेक्चर में फिजिक्स क्या है, किसका अध्ययन किया जाता है, और कुछ छोटी-छोटी चीज़ें समझेंगे, और उन बेसिक्स को समझने के बाद हम आगे बढ़ेंगे, क्योंकि अगर हमने उन बेसिक्स को नहीं समझा तो हमें आगे प्रॉब्लम होगी। इसलिए हम वो हर छोटी चीज़ कवर करेंगे जो कहीं ना कहीं फिजिक्स में काम आएगी और आपकी एक अच्छी समझ विकसित होने में आपकी सहायता करेगी। देखिएगा, नॉर्मली क्या होता है कि हम क्या करते हैं, शॉर्टकट के चक्कर में हम ये सोचते हैं कि शॉर्ट ट्रिक मिल जाए, कहीं से क्वेश्चन मिल जाए, रट के उन्हें काम हो जाए। देखिएगा, सबसे गलत तरीका है ये, आप अपने आप को धोखा देने का काम करते हैं। शॉर्ट ट्रिक में मत जाइए, अभी लॉकडाउन चल रहा है, आप पे काफ़ी समय है, एक बार ढंग से पढ़िए, आगे हर एग्ज़ाम में काम आएगा। और जब आपका एक बार कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आपको प्रश्न घुमा के अभी अगर आ जाता है तो आपको कोई समस्या उसमें नहीं होने वाली। तो चलिए बिना देर करते हुए शुरू करते हैं। भौतिक विज्ञान जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है, <clears throat> और इस, इस लेक्चर के नोट्स पीडीएफ में प्राप्त करने के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आप इस नंबर पर मैसेज करें, व्हाट्सएप मैसेज करें, अपना नाम, अपने शहर का नाम, तो आपको इस, इस लेक्चर के आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है ना। देखिए, फिजिक्स शब्द की अगर बात करें तो फिजिक्स शब्द जो है वो ग्रीक भाषा से लिया गया है ना, एक ग्रीक भाषा के शब्द लिया गया जिसका अर्थ होता है प्रकृति या प्राकृतिक वस्तुएं, ठीक है ना। फिजिक्स जो है, जो भौतिक विज्ञान हम हिंदी में कहते हैं, इंग्लिश में फिजिक्स कहते हैं, फिजिक्स ग्रीक भाषा के शब्द से लिया गया है, ग्रीक भाषा से बना हुआ शब्द है। इसका अर्थ होता है प्रकृति या प्राकृतिक चीज़ें। तो फिजिक्स के अंतर्गत हम किस चीज़ का अध्ययन करते हैं, तो हम फिजिक्स के अंदर दो चीज़ों का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं प्रकृति के नियमों का। प्रकृति के जो नियम है, जैसे गुरुत्वाकर्षण का नियम, जैसे प्रकाश की तरंगें कैसे बिहेव करेंगी, है ना, जैसे ग्रहों की गति के नियम के ग्रह कैसे गति कर रहे हैं, इस सब का अध्ययन हम किसमें करते हैं, फिजिक्स में। यानी कि जो भी नियम नेचर ने बनाए हैं, जो भी नियम प्रकृति ने बनाए हैं, उनका अध्ययन फिजिक्स में करेंगे, अर्थात प्रकृति के नियमों का अध्ययन फिजिक्स में करेंगे। और प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करेंगे। प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन कैसे करेंगे? पहले कि प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है, क्यों पक जाता है? या किसी आपने देखा होगा कि बारिश के दिनों में सीटियों की आवाज़ दूर तक जाती है, या रात के समय ध्वनि दूर तक जाती है, या चंद्रमा पर ध्वनि एक दूसरे की ध्वनि सुनाई नहीं देती, या ठंडे ठंडे प्रदेशों में जब झील जम जाती है लेकिन मछलियाँ फिर भी जीवित रहती हैं, देखा होगा आपने। या एक गिलास में बर्फ़ है और वो बर्फ़ जो है वो तैर रही है उसमें, और बर्फ़ के पूरी तरह से गल जाने के बाद भी पानी का लेवल उतना ही रहता है, पानी ऊपर उसका लेवल नहीं आता। या छोटी कील पानी में डूब जाती है और एक बड़ा जहाज़ पानी में तैरता रहता है। ये सब क्या है आपकी, ये प्राकृतिक घटनाएँ हैं। तो फिजिक्स के अंतर्गत दो चीज़ों का अध्ययन करेंगे, प्रकृति के मूलभूत नियमों का और विभिन्न प्राकृतिक घटनाओं के कारणों का अध्ययन कि ऐसा क्यों हो रहा है कि आपके अगर शरीर पर गर्म पानी गिर गया, खौलता हुआ पानी, उबलता हुआ पानी, तो आपको पीड़ा हुई, लेकिन अगर आपके शरीर पर भाप लग गई तेज़ी से, कई, कई दफ़ा आपने देखा होगा कि हम जब गर्म खाना खाते हैं तो रोटी एकदम जब गर्म हमारे पास आती है और रोटी हमने अचानक से उसको खोला और उसकी जो भाप होती है वो हमें ज़्यादा जलाती है, यानी कि गर्म पानी की तुलना में भाप से जलना ज़्यादा खतरनाक है। या आपने देखा होगा कि जब भी आप समुद्र किनारे जाते हैं तो ज़्यादातर लोग आपको समुद्र किनारे दिन में मिलेंगे, रात में नहीं मिलेंगे, क्योंकि समुद्र के किनारे दिन में ठंडे होते हैं, रात में गर्म होते हैं। ये सब क्या है आपकी प्राकृतिक घटनाएं हैं। या आपने देखा होगा कि पानी के अंदर एक लकड़ी पड़ी हुई है, मान लीजिए एक बाल्टी है, उसमें एक लकड़ी पड़ी हुई है, तो वो लकड़ी आपको ऊपर से तो सीधी दिखाई दे रही है, लेकिन जब पानी के अंदर देखते हैं तो वही लकड़ी क्या दिख रही है आपको, टेढ़ी दिख रही है। या कोई सिक्का पड़ा हुआ है और वो सिक्का आपको कैसा लगता है, थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखाई देता है। या आपने देखा होगा, आप जब कहीं यात्रा करते हैं बस स्टैंड पर जो नींबू पानी बेचते हैं तो वो अपने गिलासों में नींबू भर कर रख लेते हैं और उसमें पानी होता है, तो साइड से देखने पर आपको नींबू कैसा दिखाई देता है, बहुत बड़ा दिखाई देता है। तो ये सब प्राकृतिक घटनाएं हैं ना। या आपने देखा होगा रेगिस्तान में मरीचिका, जिसे मिराज कहते हैं, आप रेगिस्तान ना गए हों लेकिन आप समझिएगा, जब भी आप जाड़े के दिनों में बस से सफ़र कर, गर्मियों के दिनों में जब ज़्यादा गर्मी पड़ रही होती है और जब बस से सफ़र कर रहे होते हैं या कार से सफ़र कर रहे होते हैं, आप देखते हैं ना रोड पे आपको लगता है कि यार पानी तो नहीं आ गई कहीं, तो क्या बनता है, वो मारीचिका बनती है ना, या इंद्रधनुष बनता है, कभी बहुत छोटा और स्पष्ट बनेगा, कभी बहुत बड़ा और अस्पष्ट बनेगा। ये सब प्राकृतिक घटनाएं हैं ना। तो फिजिक्स में इन सभी प्राकृतिक घटनाओं के कारणों की जांच करेंगे, ऐसा क्यों हो रहा है। और हम बात करेंगे प्रकृति के नियमों की बात करेंगे, प्रकृति के कौन-कौन से नियम हैं, जैसे गुरुत्वाकर्षण का नियम, जैसे ग्रहों की गति संबंधी नियम, या बहुत सारी प्राकृतिक घटना जैसे आपके सामने लिखी हुई है। प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है, बरसात में सीटियों की आवाज़ दूर तक जाती है, पानी में डूबी लकड़ी का तिरछा दिखाई देना, इस इन घटनाओं का भी अध्ययन हम फिजिक्स में करते हैं। तो एक बात क्लियर है कि फिजिक्स में हम अध्ययन करते हैं किसका, प्रकृति के नियमों का, और अध्ययन करते हैं हम प्रकृति, प्राकृतिक रूप से होने वाली घटनाओं के पीछे क्या कारण है, उनका अध्ययन हम फिजिक्स में करते हैं। इसके अलावा फिजिक्स में हम और एक बात कहें तो हम अध्ययन करते हैं द्रव्य का, द्रव्य अर्थात मैटर, और अध्ययन करते हैं ऊर्जा का, ठीक है ना। द्रव्य का अध्ययन करते हैं यानी कि मैटर का, यानी किसी पदार्थ का, पदार्थ की अवस्थाएं आपको पता है, मैं आगे आपको पढ़ाऊंगा। और हम अध्ययन करते हैं किसका, हम अध्ययन करते हैं ऊर्जा के विभिन्न रूपों का। जैसे हम बात करेंगे यांत्रिक ऊर्जा की, है ना, जैसे हम बात करेंगे ध्वनि ऊर्जा की, प्रकाश ऊर्जा की, विद्युत ऊर्जा की, है ना, हम बात करेंगे नाभिकीय ऊर्जा की। ये सब ऊर्जा ऊर्जा के विभिन्न रूप हैं। और द्रव्य की बहुत सी अवस्थाएं हैं, जैसे ठोस, द्रव, गैस। इसके अलावा दो अवस्थाएं मैं आपको और पढ़ाऊंगा, चौथी और पांचवी। तो हम फिजिक्स में एक तो अध्ययन कर रहे थे प्रकृति के नियमों का, जैसे गुरुत्वाकर्षण के नियम या और अन्य नियम, और प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन कर रहे थे जो यहाँ लिखी हुई हैं आपकी, बरसात में सीटियों की आवाज़ दूर तक जाती है, है ना, या आप देखते हैं कि नदी की अपेक्षा समुद्र में तैरना आसान होता है, है ना, या लोहे की कील डूब जाती है और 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 पानी का बड़ा जहाज नहीं डूबता है। तो इन प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करेंगे। इसके अलावा हम दो चीज़ों का अध्ययन और करेंगे फिजिक्स में, द्रव्य का अध्ययन करेंगे, मैटर का, और अध्ययन करेंगे ऊर्जा का। और द्रव्य और ऊर्जा के बीच जो क्रियाएं हो रही हैं, द्रव्य और ऊर्जा के बीच यानी कि एनर्जी और मैटर के बीच जितनी भी क्रियाएं हो रही हैं, उन सभी क्रियाओं का भी अध्ययन हम करेंगे, ठीक है ना। तो फिजिक्स के अंतर्गत आपने समझा किस किस का अध्ययन हम करेंगे, किसका, द्रव्य और ऊर्जा के अध्ययन करेंगे, साथ साथ इनके बीच बहुत सारी क्रियाओं का अध्ययन करेंगे। इसके अलावा प्रकृति के नियमों का अध्ययन करेंगे और बहुत सारी प्राकृतिक घटनाओं के कारणों की जांच करेंगे कि पानी में सिक्का ऊपर क्यों उठाई दिखाई देता है, या रेगिस्तान में मारीचिका क्यों बनती है, इंद्रधनुष बनने का क्या कारण है, आप किसी बड़े हॉल में होते हैं तो आपकी आवाज़ ध्वनि टकरा के क्यों लौटती है, या आप देखते हैं महिलाओं और बच्चों की आवाज़ थोड़ी पतली होती है पुरुषों की तुलना में, है ना, ये सब देखते ही देखते हैं। तो इस तरह से हम ये सब चीज़ें पढ़ेंगे फिजिक्स के अंतर्गत। अब देखिए फिजिक्स के पूरे सिलेबस को हमने अध्ययन की दृष्टि से बांटा है कई भागों में। अध्ययन की सुविधा से हमने क्या किया, फिजिक्स के पूरे सिलेबस को हमने कई भागों में बांटा है। पहला भाग पढ़ेंगे यांत्रिकी, मैकेनिक्स, ठीक है ना। हालांकि यांत्रिकी से पहले आपका एक चैप्टर मापन का रहेगा और मापन में हम राशियों का मापन करेंगे, राशियों का वर्गीकरण करेंगे और राशियों के वर्गीकरण में हम आ, मूल, व्युत्पन्न, है ना, ये राशियाँ पढ़ेंगे, सदिश अदिश पढ़ेंगे और विमाएँ निकालेंगे, बहुत सारे मापक यंत्रों की बात करेंगे। लेकिन जो दूसरी यूनिट आपकी शुरू होगी मैंने वो होगी यांत्रिकी। इसमें बात करेंगे गति की, वेग की बात करेंगे, बल की बात करेंगे, है ना, गुरुत्वाकर्षण के नियमों की बात करेंगे, न्यूटन के नियमों की बात करेंगे। दूसरी यूनिट में आपकी ऊष्मा की बात होगी, तापमान की बात होगी, है ना, तापमान क्या है, कौन-कौन से पैमाने इसके होते हैं, और ऊष्मा का पदार्थ पर क्या प्रभाव पड़ता है कि बर्फ़ कब जमेगी या बर्फ़ को पानी में बदलने के लिए कितनी ऊष्मा चाहिए, इस तरह की बहुत सारी घटनाएँ, या जाड़े के दिनों में पानी के पाइप क्यों फट जाते हैं, या हम बात करेंगे इसमें कि जब आप बरसात के दिन में कोल्ड ड्रिंक निकालते हैं गिलास में तो चारों तरफ पानी की बूंदें जम जाती हैं, ये सब हम किस में पढ़ेंगे, ऊष्मा में पढ़ेंगे, ठीक है ना। तीसरा पढ़ेंगे हम तरंग गति के बारे में पढ़ेंगे। तो तरंग गति वाली यूनिट में हम पढ़ेंगे तरंग क्या होती है, कितने प्रकार की होती है, यांत्रिक तरंगें कौन सी हैं, विद्युत चुंबकीय तरंगें कौन सी हैं, हर तरंग के क्या क्या करेक्टरिस्टिक हैं, प्रकाश कैसी तरंग है, ये सब चीज़ें यहाँ पढ़ेंगे। ध्वनि कैसी तरंग है ये भी यहीं पढ़ेंगे। प्रकाश की में पूरा हम प्रकाश की बारे में पढ़ेंगे, प्रकाश की बहुत सारी करेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ेंगे, लेंसेज पढ़ेंगे और दूरदृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष पढ़ेंगे, है ना। इंद्रधनुष इत्यादि का बनना क्या होता है, ठीक है ना, ये सब चीज़ें हम काय में पढ़ेंगे, ऑप्टिक्स में पढ़ेंगे। विद्युत धारा एवं विद्युत चुंबकत्व की बात करेंगे तो इसमें आप विद्युत धारा के बारे में बात करेंगे, विद्युत धारा क्या होती है। इसके अलावा सदिश और एसी और डीसी धाराएं कौन-कौन सी होती हैं ये पढ़ेंगे। वोल्ट और वोल्टेज में क्या अंतर है, ओम का क्या नियम है, कूलाम का क्या नियम है, स्टीफन का क्या नियम है, बहुत सारे नियम, या फ्लेमिंग का बाएं हाथ का क्या नियम, पढ़ते ही पढ़ते हैं आप, तो ये बहुत सारे नियम हम यहाँ पढ़ेंगे। इसके अलावा हम पढ़ेंगे लास्ट में आधुनिक भौतिकी पढ़ेंगे, यानी कि जिसे पढ़ेंगे हम मॉडर्न फिजिक्स पढ़ेंगे, जिसमें हम एटॉमिक फिजिक्स पढ़ेंगे और इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ेंगे। तो हमने देखा फिजिक्स में किसका अध्ययन किया हमने, प्रकृति के नियमों का और प्राकृतिक घटनाओं के पीछे कारणों का अध्ययन किया। इसके अलावा द्रव्य और ऊर्जा को पढ़ा और द्रव्य और ऊर्जा के बीच संबंधों को, यानी कि उनके बीच जो क्रिया उनका अध्ययन करेंगे, और हमने फिजिक्स के सिलेबस को किस तरह से बांटा ये देखेंगे। अब देखिएगा पहला शब्द आपके सामने आया द्रव्य क्या है। द्रव्य यानी कि मैटर, मैटर यानी कि पदार्थ, सही है ना। तो देखिए पदार्थ क्या होता है, पदार्थ वह जो स्थान घेरता है, जिसमें द्रव्यमान होता है, है ना। पदार्थ कोई भी हो आपके सामने, वो क्या करेगा, कोई ना कोई स्थान घेरेगा या उसमें कोई ना कोई द्रव्यमान होगा और उसे हम अपनी ज्ञानेंद्रियों के द्वारा अनुभव कर सकते हैं। यानी कि हमारी पांच ज्ञानेंद्रियां हैं, है ना, देखना, सुनना, सूंघना, चखना, छूना, ये यानी कि कोई भी पदार्थ या कोई भी द्रव्य, है ना, क्या है, जो स्थान घेरता है, जिसमें द्रव्यमान होता है और जिसका अनुभव हम अपनी ज्ञानेंद्रियों के द्वारा कर सकते हैं। देखिएगा द्रव्य की तीन अवस्थाएं होती हैं नॉर्मली, अगर प्राकृतिक रूप से देखें सामान्यतः द्रव्य की तीन अवस्थाएं आपको प्राप्त होती हैं, लेकिन द्रव्य की चौथी और पांचवी अवस्था की बात भी होगी जो नॉर्मल कंडीशन में नहीं होती है, लेकिन वो आपको बहुत सी जगह देखने को मिलती है, आपने देखी भी होगी। तो पहले तीन अवस्थाओं की बात करते हैं द्रव्य की, और बात करेंगे फिर चौथी और पांचवी अवस्था की बात। तो द्रव्य की पहली अवस्था, द्रव्य क्या है, वह जो स्थान घेरता है, जिसमें द्रव्यमान होता है और जिसका अनुभव हम ज्ञानेंद्रियों के द्वारा कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखिएगा द्रव्य की तीन अवस्थाएं बहुत कॉमन आप जानते हैं, ठोस, द्रव और गैस।
ठोस, द्रव और गैस। तो ठोस को हम क्या कर सकते हैं? ठोस को हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं, द्रव को भी देख छू सकते हैं, लेकिन गैसों को हम देख नहीं सकते, लेकिन महसूस कर सकते हैं ना। यानी कि आ, कोई भी गैस हमसे अगर स्पर्श होगा किसी गैस के साथ तो हम बता देंगे यहाँ कोई ना कोई गैस है। यानी कि आप देख रहे हैं कि जो लिखा हुआ है कि वह जो स्थान घेरता है जिसमें द्रव्यमान होता है और जिसका अनुभव हम ज्ञानेंद्रियों के द्वारा कर सकते हैं। तो द्रव्य की तीन अवस्थाएं देखेंगे। पहले पहली अवस्था ठोस अर्थात सॉलिड। सॉलिड की बात करें, सॉलिड का आकार, सॉलिड का आकार और सॉलिड का आयतन बिल्कुल निश्चित होता है, है ना। आकार और आयतन कैसा होता है? निश्चित होता है। मान लीजिए मेरे हाथ में ये मार्कर है या मेरे हाथ में एक ईंट का टुकड़ा है, चौकोर होती है ईंट, आपने देखी है, तो ईंट का आकार एक सही रहेगा। ऐसा तो है नहीं कि आज सुबह ईंट चौकोर है, शाम तक वो गोल हो जाए। ईंट चूंकि ठोस है और ठोस का आकार एक सा रहता है, इसके अलावा आयतन भी उसका एक सा रहता है। ऐसा नहीं है कि अभी उसका आयतन दस घन सेंटीमीटर है, शाम को ज़्यादा हो गया है, कम हो गया। तो ठोस वह है जिसका आकार और आयतन, साइज और वॉल्यूम है ना, सब क्या रहे, समान रहे, निश्चित रहे, ठीक है ना। तो ठोस वह है जिसका आकार आयतन निश्चित होता है। अब बात करते हैं द्रव की। तो ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। द्रव्य का मतलब है पदार्थ, और द्रव्य के तीन टाइप होते हैं, जिसमें एक टाइप द्रव होता है। द्रव अलग है, द्रव्य अलग है। ये तीनों ही द्रव्य हैं। ठोस भी द्रव्य है, द्रव भी द्रव्य है, गैस भी द्रव्य है। लेकिन द्रव क्या है आपका? तरल, जैसे क्या कहते हैं हम, तरल कहते हैं, ठीक है ना, है ना, तरल कहते हैं इसे हम। हालांकि गैसों को भी तरल कह देते हैं हम, फ्लूइड कह देते हैं। तो आपका द्रव क्या हो गया? जैसे पानी, जैसे दूध, ये आपके द्रव हो गए। तो अब देखेंगे द्रव क्या है। जैसे ठोस का देखा कि आकार आयतन दोनों निश्चित थे, कि उसका वॉल्यूम, आयतन और शेप और साइज दोनों क्या रहेंगे, एक से रहेंगे, लेकिन निश्चित रहेंगे। और द्रव का क्या होता है? आकार अनिश्चित होता है। द्रव का आकार कैसा होता है? अनिश्चित। कैसे? अब देखिएगा, ये मेरे सामने एक बोतल है और इस बोतल में पानी है। ये पानी इसी शेप में है ना। मान लीजिए ये पानी आधा लीटर है, आधा लीटर क्या हो गया इसका आयतन, यानी कि जो ये पानी है इसका जो आधा लीटर मैं आपको बता रहा हूँ, ये आधा लीटर क्या है, इसका आयतन है। ये आधा लीटर आयतन तो निश्चित रहेगा, यानी कि द्रव का आयतन तो निश्चित रहता है। अगर मैं इस पानी को किसी दूसरे बर्तन में पलट दूं तो इसका आयतन तो उतना ही रहेगा ना जितना था, लेकिन इसका आकार क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा ना। अगर मैंने इस बोतल के पानी को किसी बाउल में पलट लिया या किसी चौड़े मुंह की बोतल में पलट लिया या किसी ऐसी चीज़ में पलट दिया इसका आकार कुछ और है, तो इसका आकार भी कैसा हो जाएगा, उसी बर्तन जैसा हो जाएगा ना। तो द्रव का आकार अनिश्चित है और आयतन निश्चित है। गैस की बात करें, गैस का ना तो आकार निश्चित है और ना ही आयतन निश्चित है। जो गैस आपकी होती है ना तो उसका आकार निश्चित है और ना ही उसका आयतन निश्चित है। कैसे, देखिएगा मैं समझाता हूँ आपको। देखिएगा, बहुत से लोगों को ये लग रहा होगा कि बड़ा आसान है, आ, मैं समझ सकता हूँ, लेकिन बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका बेसिक बहुत ख़राब है। इसलिए धैर्य बनाए रखें, बेसिक से एडवांस तक सब लेके जाऊंगा और आपका जिसका जिसका पहले से क्लियर है उनको भी काफ़ी सारी नई चीज़ें मिलेंगी। देखिएगा, ठोस और द्रव की बात करी, मान लीजिए कि ये आपका एक बैलून है, ये एक बैलून है, एक गुब्बारा है, ठीक है ना, ये गुब्बारा है, इस गुब्बारे में गैस भरी हुई है, ठीक है ना। और मान लीजिए गैस का कोई ना कोई आयतन है, गैस मान लीजिए आधा लीटर गैस इसमें भरी हुई है, ठीक है, आयतन लीटर में निकालते हैं, बात करेंगे इसकी जब आगे हम पढ़ेंगे तो। अब ये गैस का शेप कैसा है, गुब्बारे जैसा है, और इसका आयतन कितना है अभी, आधा लीटर है। अगर मैं इस गुब्बारे को ऊपर से दबाता जाऊं, दबाता जाऊं, जैसे कि गुब्बारा जहां रबड़ से बांध रखा है वहां से मैं ऐसे करके दबाता जाऊं तो गुब्बारा छोटा हो जाएगा, यानी कि भाई गुब्बारा क्या हो जाएगा, दबने पर छोटा हो जाएगा। और जो गैस इतने एरिया में थी अब वो कम एरिया में आ जाएगी, यानी कि उसका आयतन अब कम हो जाएगा। जैसे ही आपने क्या किया, गुब्बारे को आपने दबा के छोटा किया तो सारी गैस पास पास आ गई, पास पास आ गई, यानी गैस का आयतन क्या हो गया, कम हो गया। तो वही गैस थी जिसका आयतन पहले आधा लीटर था, और अब मैंने उस जिस जिस पात्र में, जिस बर्तन में, यानी कि बैलून में वो गैस थी, मैंने उसको छोटा किया तो गैस भी क्या होगी, छोटी जगह आ गई। इसका मतलब क्या हो गया आप क्या कि आयतन कैसा हो गया, अनिश्चित। अब देखिएगा आकार, तो आकार मान लीजिए कि अभी ये गुब्बारा गोल था और मैंने क्या किया, इसको खींच के लंबा कर दिया। देखा होगा आपने, गुब्बारे वाले आते हैं तो गुब्बारे से कई सारी शेप बनाते हैं, तो मैंने उस गुब्बारे को खींच के लंबा कर दिया तो उस गैस का भी शेप कैसा हो जाएगा, लंबा लंबा हो जाएगा ना। इसका मतलब क्या हो गया, गैस का ना तो आकार निश्चित है ना ही आयतन निश्चित है, यानी कि गैस जिस बर्तन में होगी, जिस पात्र में होगी, वैसा ही रूप ले लेगी, और उसको आप छोटा बड़ा करोगे तो उसका आयतन भी कम ज़्यादा गैस का हो जाएगा। तो आपने देखा कि द्रव्य अर्थात पदार्थ वह जो स्थान घेरता है, जिसका द्रव्यमान होता है और जिसका अनुभव हम अपनी ज्ञानेंद्रियों के द्वारा कर सकते हैं। इसके अलावा द्रव्य की तीन अवस्थाएं कॉमन जो आप जानते हैं, ठोस, द्रव, गैस। ठोस का आकार आयतन दोनों निश्चित, द्रव का आकार अनिश्चित, जिस बर्तन में रखोगे उसी का रूप ले लेगा, जबकि द्रव का आयतन निश्चित है। दूध अगर आधा लीटर है तो आधा लीटर ही रहेगा। यह बात अलग है कि आपने किसी और बर्तन में रख दिया उसका शेप चेंज हो जाएगा। और तीसरे की बात करें जिसकी बात हो रही है गैस की, गैस का ना तो आकार निश्चित है और ना ही आयतन निश्चित है। आपने गुब्बारे वाले एग्जाम्पल से देखा। देखिए तीन अवस्थाएं कॉमन के बाद हम बात करते हैं चौथी और पांचवी अवस्था की, चूंकि यहाँ से प्रश्न कई बार आते हैं। तो देखिएगा द्रव्य की चौथी अवस्था जो होती है वो होती है प्लाज्मा, ठीक है ना। आपने प्लाज्मा शब्द कई बार सुना होगा। अभी कोरोना चल रहा है तो आपने एक सुना होगा प्लाज्मा थेरेपी, है ना। ये वो प्लाज्मा नहीं है, वो प्लाज्मा ब्लड में होता है, मैं उसकी बात बताऊंगा, मैं नीचे लिख भी रखा है। तीन प्लाज्मा आप सुनते हैं, लेकिन हम फिजिक्स के प्लाज्मा की बात कर रहे हैं, बाकी दोनों प्लाज्मा भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिएगा क्या होता है। प्लाज्मा पदार्थ की या द्रव्य की चौथी अवस्था है, ठीक है ना, चौथी अवस्था है। और इस अवस्था की खोज किसने की थी, 1920 के दशक में एक अमेरिकी साइंटिस्ट थे इरविन लैंगमुर, सही है ना, इनका नाम लिखा हुआ है यहाँ पे, इरविन लैंगमुर नाम के एक अमेरिकन साइंटिस्ट थे।
जिन्होंने पदार्थ की चौथी अवस्था, अगर आपसे पूछता है पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है, तो चौथी अवस्था प्लाज्मा ही टिक लगाएंगे। हालांकि पांचवी अवस्था आपके नीचे में पढ़ाऊंगा आपको, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, लेकिन अगर चौथी पूछे तो चौथी प्लाज्मा ही होती है। ऐसा ना करें चौथी के चक्कर में आप पांचवी लगा दें कि कौन सी है, क्रम में चौथी यही आएगी, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है, प्लाज्मा। इसकी खोज सबसे पहले किसने की, 1920 के दशक में किसने की, इरविन लैंगमुर नाम के एक अमेरिकी साइंटिस्ट थे। अब ये होती क्या है, ठीक है ना, देखिएगा प्लाज्मा का मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। आपके घरों में सी एफ एल लगी होती है, सी एफ एल होती है ना, एक, एक बल्ब होता है उसमें कई सारे पाइप जैसे लगे होते हैं, या इस तरह से राउंड राउंड जलेबी की शेप में होती है सी एफ एल। अब तो सी एफ एल कम आ रही है, लोग कम यूज़ करते हैं, अब तो एल ई डी यूज़ करते हैं। विद्युत धारा वाले चैप्टर में दोनों की बात करेंगे, दोनों कैसे काम करती हैं और कौन कौन किसकी एफिशिएंसी ज़्यादा है। लेकिन अभी आप समझ गए होंगे कि इस तरह से आपने देखा होगा कि एक आपका बल्ब होता है, ऐसे करके उसमें लंबी लंबी तीन चार पाइप जैसे लगे होते हैं और ऊपर ऐसे करके बल्ब होता है, आपका सी एफ एल होता है, या ऐसे करके होता है जलेबी जैसा होता है एक बल्ब, है ना, सी एफ एल जैसे हम कहते हैं, ठीक है ना, कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लाइट। सी एफ एल को कभी आपने फोड़ा हो तो उसके अंदर गैस निकलती है, निकलती है ना। अब देखिएगा होता क्या है, किसी भी गैस के अंदर आपने विद्युत धारा प्रवाहित की, किसी भी गैस के अंदर, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूं, हालांकि प्लाज्मा और कई जगह पाया जाएगा वो बताऊंगा। किसी भी गैस के अंदर आपने विद्युत धारा प्रवाहित की, अब वो गैस किसी चैम्बर में बंद है तो सी एफ एल एक चैम्बर ही होता है ना, पूरा एक पैक होता है पूरा, उसके अंदर गैस भरी हुई है। अब आप उसको लगाते हैं, अपने होल्डर में लगाते हैं तो विद्युत धारा जाएगी नहीं जाएगी। तो किसी भी गैस में आपने विद्युत विद्युत धारा प्रवाहित की, गैस कहाँ बंद है, चैम्बर में, और उसमें आपने क्या किया, उसमें विद्युत धारा डाली। विद्युत धारा जैसे ही गैस में जाती है तो गैस का आयनीकरण हो जाता है। क्या हो जाता है, गैस का आयनीकरण, गैस का आयनीकरण हो जाता है, ठीक है ना, आयनीकरण इंग्लिश में कहते हैं आयोनाइजेशन, ठीक है ना, आयोनाइजेशन, ठीक है ना, गैस का आयनीकरण हो जाता है। कैसे हो जाता है, देखिएगा, मान लीजिए एक बर्तन है, मैंने ऐसे बना लिया, इसमें गैस के एटम हैं, ठीक है ना। अब इसके अंदर क्या गई, विद्युत धारा गई। विद्युत धारा जाने के बाद गैस के जो परमाणु हैं, है ना, जो एटम या मॉलिक्यूल हैं, गैस के जो परमाणु हैं, अब आपने देखा होगा कि परमाणु के बाहरी कक्षाओं में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। परमाणु कोई भी है, किसी भी तत्व का परमाणु है, उसके नाभिक, नाभिक में क्या होगा, परमाणु आप देखते हैं कि परमाणु का ये नाभिक है, ये कक्षाएं होती हैं, तो नाभिक में मिलेंगे आपके प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और बाहरी कक्षाओं में क्या घूमते हैं, इलेक्ट्रॉन घूमते नहीं घूमते हैं, सब जानते हैं इस बात को। और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है, ये मैंने आपको वायुमंडल वाले चैप्टर में पढ़ाया था, आप पढ़ लें उसको। इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर होती है और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन पे आवेश भी बराबर होता है कि जितना आवेश इलेक्ट्रॉन पे है उतना ही आवेश प्रोटॉन पे है।
लेकिन प्रोटॉन पे आवेश, आवेश जो होता है, चार्ज जो होता है वो पॉजिटिव होता है और इलेक्ट्रॉन पे जो चार्ज होता है वो नेगेटिव होता है, ठीक है ना। यानी कि इलेक्ट्रॉन का जितना भी चार्ज है वो नेगेटिव है और प्रोटॉन का चार्ज पॉजिटिव है, दोनों के चार्ज होते इक्वल है, ठीक है ना, एक पॉजिटिव में एक नेगेटिव में। और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉनों की संख्या भी एक परमाणु में समान होती है, तो दोनों की संख्या समान है, दोनों का आवेश समान है, लेकिन आवेश है कैसा, एक का नेगेटिव एक का पॉजिटिव, तो दोनों के आवेश मिलकर क्या हो जाएगा, परमाणु कैसा हो जाएगा, परमाणु पे आवेश जीरो हो जाएगा ना, क्योंकि जितना पॉजिटिव है प्रोटॉन की वजह से उतना ही आवेश नेगेटिव है, तो परमाणु क्या हो गया, परमाणु क्या हो गया, उदासीन, इसे कहते हैं वैद्युत उदासीन, क्योंकि उस पर कोई चार्ज ही नहीं है, क्योंकि जितना चार्ज पॉजिटिव है उतना ही नेगेटिव है, दोनों कैंसिल हो गया तो जीरो हो गया चार्ज। अब विद्युत धारा प्रवाहित करने पर किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन छोड़ के चले जाते हैं, किसी भी परमाणु के इलेक्ट्रॉन छोड़ के चले गए और किसी दूसरे परमाणु के जाके चिपक गए। यानी कि मान लीजिए कि आपके सामने गैस के दो एटम हैं, मैं आपको दोनों का समझा रहा हूँ तो तब आपको समझ में आएगा प्लाज्मा। ये ए एटम है, ए परमाणु है और किसी गैस का ये बी परमाणु है, सही है ना। अब यहाँ इस तरह से ये परमाणु का स्ट्रक्चर बना रहा हूँ आपको एटम का। ये नाभिक है, नाभिक में क्या मिलेगा, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और ये नाभिक है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। बाहरी कक्षाओं में कौन घूम रहे हैं, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। बाहरी कक्षाओं में कौन घूम रहे हैं, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। इसका एक इलेक्ट्रॉन गया और इस पे आ गया, इसका एक इलेक्ट्रॉन इस पे गया और इस पे आ गया, या इसका एक इलेक्ट्रॉन गया और वो किसी पर ना गया, वो घूम रहा है, ऐसे ही घूम रहा है, है ना, किसी के पास नहीं गया। अब तीनों कंडीशन में क्या होगा, इस पे से एक इलेक्ट्रॉन गया तो इसकी कंडीशन क्या थी पहले, ये वैद्युत उदासीन था, इसका मतलब इस पे प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन के बराबर थी, इसीलिए ये वैद्युत उदासीन था। अब एक इलेक्ट्रॉन चला गया तो इस पे प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा हो गई। मान लीजिए पहले 10 इलेक्ट्रॉन थे, 10 प्रोटॉन थे, अब एक इलेक्ट्रॉन चला गया तो प्रोटॉन 10 रह गए, इलेक्ट्रॉन 9 रह गए, तो इस पर टोटल चार्ज कौन सा ज़्यादा हो जाएगा, धनावेश ज़्यादा हो जाएगा ना, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज वाला पार्टिकल की संख्या ज़्यादा हो गई। पहले पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज वाले पार्टिकल की संख्या बराबर थी, दोनों के आवेश बराबर थे, इसलिए उदासीन था, न्यूट्रल था। अब एक इलेक्ट्रॉन जाने से क्या हो गया कि इसके ऊपर प्रोटॉनों की संख्या ज़्यादा होगी तो ये धनावेशित हो गया। अब ये इलेक्ट्रॉन इस पे आ गया, इस पे आने के बाद इसकी कंडीशन चेंज हो गई, इसमें इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गए, प्रोटॉन कम हो गए, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन आने से पहले यहाँ पे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन दोनों बराबर थे, इसीलिए उदासीन था ये भी। अब यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन आ गया तो यहाँ इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा हो गई, और इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा होने का मतलब क्या है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज होता है, तो इलेक्ट्रॉन के नेगेटिव चार्ज होने की वजह से नेगेटिव चार्ज पार्टिकल की संख्या ज़्यादा हो गई। मान लीजिए यहाँ भी दस दस थे और एक इलेक्ट्रॉन आ गया, अब इलेक्ट्रॉन कितने हो गए ग्यारह और प्रोटॉन कितने हो गए दस। अब ग्यारह की संख्या ज़्यादा है तो कैसा हो जाएगा, ये नेगेटिव चार्ज हो जाएगा, तो इसे क्या कहेंगे हम, ऋणावेशित कहेंगे, नेगेटिवली चार्ज कहेंगे। यानी कि जैसे ही गैस के अंदर विद्युत धारा गई जैसे ही गैस के अंदर विद्युत धारा गई, आपने उस बल्ब के अंदर क्या किया, विद्युत धारा प्रवाहित की, उसमें गैस भरी है, तो गैस के एटम क्या बन जाएंगे, आयन बन गए ना, कि गैसों के जो परमाणु थे उनके इलेक्ट्रॉन छोड़ छोड़ के भाग गए और किसी और से जाके मिल गए या खुले घूम रहे हैं, यानी किसी और से नहीं मिले, यानी कि क्या हो गया, गैस का आयनीकरण हो गया ना, कि गैस के परमाणु यानी कि गैस के एटम क्या बन गए आपके, वो बन गए आयन। तो इसे कहते हैं गैस का आयनीकरण। और जो गैस के आयन हैं, जो गैस के आयन हैं, क्योंकि पहले क्या था, ये गैस का एटम था, और जो इलेक्ट्रॉन चला जाए या आ जाए तो क्या बन जाएगा, आयन। इलेक्ट्रॉन आ जाए तो बन जाएगा ऋणायन, और इलेक्ट्रॉन चला जाए तो बन जाएगा धनायन। तो ये जो आयन होते हैं इसी अवस्था को कहते हैं गैस का आयनीकरण। और आयनीकरण में जो आयन है ये बहुत ज़्यादा उत्तेजित होते हैं और बहुत ज़्यादा आवेशित होते हैं, इनमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा होती है। तो जब गैस भरी है बल्ब में, आपने विद्युत धारा प्रवाहित की, गैस के परमाणु बन गए क्या, आयन बन गए, चाहे धनायन चाहे ऋणायन, और उन आयनों में बहुत ज़्यादा ऊर्जा है, बहुत ज़्यादा आवेश है, और उसी वजह से बहुत तेज प्रकाश उत्पन्न होता है, उसी वजह से बहुत तेज प्रकाश उत्पन्न होता है। तो जो प्रकाश की अवस्था होती है वो क्या कहलाती है आपकी, प्लाज्मा कहलाती है, ठीक है ना। तो आपके आसपास जो आपकी सी एफ एल देखते हैं उसके अंदर क्या बनना है, प्लाज्मा बनना है। कैसे बनना है कि जब आपने उसमें होल्डर में लगा के लाइट ऑन की, उसमें लाइट गई, इलेक्ट्रिसिटी गई, इलेक्ट्रिसिटी जाने से उसकी गैस का क्या हो गया, उसकी गैस के जो परमाणु थे वो क्या बन गए, आयन बन गए, और वो आयन बहुत ज़्यादा एनर्जी वाले होते हैं, बहुत ज़्यादा आवेशित होते हैं और उनमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा होती है और बहुत तेज़ प्रकाश उत्पन्न करते हैं। तो इस अवस्था को क्या कहा जाता है, प्लाज्मा कहा जाता है। तो इसमें साफ साफ लिखा है प्लाज्मा अत्यधिक ऊर्जावान तथा उत्तेजित कणों से मिलकर बना होता है। इस अवस्था में कण काय में होते हैं, आयनीकृत गैस के रूप में होते हैं। काय में होते हैं, आयनीकृत गैस, क्योंकि गैस का आयनीकरण हो गया था। काय में पाया जाता है, फ्लोरोसेंट ट्यूब, वही आपकी सी एफ एल जो होती है, नियॉन बल्ब, कुछ बल्ब भी आते हैं, नियॉन बल्ब, नियॉन एक अक्रिय गैस है, मैंने पढ़ाया था आपको वायुमंडल में, तो अक्रिय गैस भरी होती है बल्बों में, उसमें आपने इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की और उसके अंदर गैस का आयनीकरण हो गया, आयनीकरण हो गया तो उसके आयन बन गए और बहुत ज़्यादा प्रकाश उत्पन्न हो जाता है, ठीक है ना। तो क्या लिखा हुआ है, विद्युत धारा प्रवाहित होने पर किसमें, फ्लोरोसेंट ट्यूब में, नियॉन बल्ब में विद्युत धारा प्रवाहित होने पर इनके अंदर की गैस का क्या हो जाता है, गैस आयनीकृत हो जाती है और चमकीला प्रकाश उत्पन्न होता है। तभी कौन सी अवस्था प्राप्त होती है, प्लाज्मा, अर्थात पदार्थ की चौथी अवस्था कौन सी है, प्लाज्मा, ठीक है ना। ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा तापमान के कारण तारों में भी प्लाज्मा होता है। ध्यान रखिएगा तारों में प्लाज्मा होता है। कई बार पूछा गया है कि जैसे सूर्य है और सूर्य में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर जब होता है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बन जाता है, जैसे बिजली की, जैसे बिजली की वजह से क्षेत्र बनता है ना, तो सूरज में तापमान की वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड बन जाता है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड की वजह से तारों में, क्योंकि सूर्य भी एक तारा है, प्लाज्मा पाया जाता है, कड़कती हुई बिजली में भी प्लाज्मा पाया जाता है, ठीक है ना। तो चौथी अवस्था कौन सी होगी, प्लाज्मा।
ध्यान रखिएगा, एक प्लाज्मा होता है रक्त वाला, तो ध्यान रखिएगा आपका जितना भी रक्त है टोटल, उस रक्त में पचपन परसेंट प्लाज्मा है। यानी कि आपकी बॉडी में मान लीजिए पाँच लीटर ब्लड है तो पाँच लीटर का पचपन परसेंट निकाल लीजिए तो वो क्या मिलेगा, प्लाज्मा। और उस पचपन परसेंट प्लाज्मा को आप निकाल लेंगे तो उस प्लाज्मा में कितना है, बानवे परसेंट पानी है, सही है ना। उस पूरे प्लाज्मा का, यानी कि पूरे ब्लड का पचपन परसेंट प्लाज्मा और उस पूरे प्लाज्मा का जो ब्लड से निकला है अलग, उस पूरे प्लाज्मा का बानवे परसेंट पानी, और बाकी के में प्लाज्मा में क्या पाया जाता है, बहुत सारे प्रोटीन पाए जाते हैं, बहुत सारे साल्ट पाए जाते हैं, ठीक है ना। बायोलॉजी में बात करेंगे इसकी। आपने कभी सीबीसी कराया हो, कंप्लीट ब्लड काउंट कराते हैं ना, टेस्ट कराते हैं ब्लड टेस्ट, सीबीसी करा लो, सीबीसी फीवर अगर आ जाए तो सीबीसी में बहुत सारी चीज़ें लिखी होती हैं, आपको ज़्यादा समझ में नहीं आती है ना कि ल्यूकोसाइट क्या है, लिम्फोसाइट क्या है, ये सब बायोलॉजी में बात करेंगे। तो प्लाज्मा एक रक्त में होता है और एक प्लाज्मा काय में होता है, कोशिका के अंदर होता है, है ना। कोशिका आपने पढ़ा होगा, कोशिका <clears throat> सबसे छोटी इकाई कोशिका होती है मानव जीवन की, और उसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे अंग होते हैं, जैसे राइबोसोम होता है, है माइटोकॉन्ड्रिया होता है, गोल्जी कॉय होता है, पढ़ते नहीं पढ़ते हैं कोशिका के अंदर। तो कोशिका के अंदर एक लिक्विड होता है, उसे कहते हैं कोशिका द्रव्य, उसे कहते हैं कोशिका द्रव्य, तो उसे भी हम क्या कहते हैं, प्लाज्मा कहते हैं। कोशिका के अंदर पाया जाता है, जीव द्रव्य कहते हैं। ये प्लाज्मा पदार्थ की अवस्था है और ये प्लाज्मा आपने देखा एक रक्त के अंदर और एक कोशिका के अंदर, इन दोनों को बायोलॉजी में अच्छे से अध्ययन करेंगे तो क्लियर हो जाएगा। फिलहाल आपको ये क्लियर हो गया होगा कि प्लाज्मा चौथी अवस्था है और इसके अलावा <clears throat> किसी भी गैस में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर यह प्राप्त होती है, क्योंकि गैस के जो कण होते हैं वो आयनीकृत हो जाते हैं और आयनीकृत होने पर बहुत ज़्यादा ऊष्मा प्रकाश उत्पन्न होता है, ठीक है ना। पांचवी अवस्था की बात करते हैं। पांचवी अवस्था का नाम है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। पदार्थ की पांचवी अवस्था, द्रव्य की पांचवी अवस्था का नाम है क्या, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, जिसे शॉर्ट में कहते हैं बीईसी। बीईसी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो ध्यान रखेंगे इसका नाम है, इस अवस्था का जो नाम है वो नाम दो वैज्ञानिक थे, एक भारत के वैज्ञानिक थे सत्येंद्रनाथ बोस, एक भारत के वैज्ञानिक थे सत्येंद्रनाथ बोस, और एक देखेंगे एक वैज्ञानिक थे जर्मन अमेरिकी, जर्मनी के थे लेकिन बाद में अमेरिका शिफ्ट हो गए थे, क्या नाम था उनका, एल्बर्ट आइंस्टीन। इसके नाम पर इस अवस्था का नाम रखा गया है। यानी कि जो पदार्थ की पांचवी अवस्था की बात हो रही है जिसका नाम है बीईसी, बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, ठीक है ना। इस अवस्था का नाम दो वैज्ञानिक, जिसमें एक इंडिया का जिनका नाम सत्येंद्रनाथ बोस और दूसरे जर्मन अमेरिकी, यानी कि जर्मनी के थे लेकिन बाद में अमेरिका शिफ्ट हो गए, एल्बर्ट आइंस्टीन, इन दोनों के नाम पर रखा गया है। ये अवस्था होती क्या है समझ लीजिएगा, जैसे प्लाज्मा समझ में आए, ये समझ में आएगी। <clears throat> देखिएगा एक गैस है, एक बर्तन है, इसमें गैस भरी हुई है कोई सी भी, ठीक है ना। अब ये मान लीजिए कि ये जो गैस है, इस गैस का कोई द्रव्यमान है, मान लीजिए एक्स ग्राम है इसका, है ना, इसका द्रव्यमान क्या है, एक्स ग्राम। इस बर्तन का द्रव, इस बर्तन का जो द्रव्यमान है उसे हटा दिया गया है ना। इस बर्तन मान लीजिए प्लास्टिक के एक जार में है, तो इस प्लास्टिक के जार का द्रव्यमान हमने काउंट नहीं किया, इसमें केवल गैस का द्रव्यमान है। ये अवस्था कैसे प्राप्त की जाती है, ये वाली, ये समझा रहा हूँ मैं आपको, सिर्फ याद करेंगे तो आपको याद रहेगी, लेकिन आपको पता होना चाहिए अवस्था कैसे प्राप्त करते हैं। अब आपने एक और जार लिया उतना ही बड़ा, अब इसमें भी एक गैस है, इसमें भी एक गैस है, ठीक है ना। ये दूसरी जो गैस है सेकंड, ये फर्स्ट की तुलना में हल्की है, यानी कि गैस नंबर जो सेकंड है वो क्या है, ये हल्की है, किससे, इससे हल्की है। और कितनी हल्की है मालूम है, एक बटे एक लाख गुना, एक बटे एक लाख गुना हल्की है। आप समझ लीजिए इस गैस को प्राप्त करना कितना मुश्किल होगा। गैस वैसे ही बहुत हल्की होती है, अब ऐसी गैस लाओ ढूंढ के जो उससे भी एक बटे एक लाख गुना कम हल्की हो, तो सोचो इस गैस को प्राप्त करना कितना मुश्किल होगा। अब आपने वो गैस प्राप्त कर ली, फिर उसको आपको बहुत ठंडा करना है, बहुत नीचे तापमान पर ले जाकर ठंडा करना है। जब ठंडा करेंगे तो आपने पढ़ा होगा संघनन, संघनन यानी कि जब क्या होता है, पानी की बूंद, पानी बारिश होती है ना, बारिश से पहले क्या होता है, समुद्र तैयारी से पानी भाप बन के उड़ जाता है, ऊपर जाके भाप ठंडी होती है, ठंडी का मतलब क्या है, संघनन। और संघनन के बाद क्या होता है, कंडेंसेशन कहते हैं, और वही भाप पानी का रूप लेके बारिश बूंदों के रूप में नीचे आ जाता है। तो जब हमने गैस ली, कितनी, एक नॉर्मल गैस की तुलना में एक बटे एक लाख गुना हल्की, एक लाख गुना हल्की गैस ली भैया, इस गैस को प्राप्त करनी बड़ा मुश्किल है। और इस गैस को लेने के बाद इसको हमने ठंडा किया तो क्या हो जाएगा, संघनन हो जाएगा ना, मतलब द्रव में बदल जाएगी। तो जब ये गैस संघनित की जाती है, यानी कि उतनी हल्की गैस को प्राप्त करने के बाद उसको बहुत नीचे तापमान पर ठंडा करते हैं, तब पदार्थ की पांचवी अवस्था प्राप्त होती है। इसका नाम है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। इस अवस्था का नाम है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि यार इतना क्यों कर रहे हैं भाई, क्या मतलब है इसका। देखिएगा, साइंटिस्ट इस खोज में लगे हुए हैं कि ब्रह्मांड का जन्म कैसे हुआ, और इसलिए बहुत सारे प्रैक्टिकल चलते रहते हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट चलते रहते हैं, ये सब उन्हीं का एक भाग है। तो आपने समझा कि सामान्य घनत्व वाली किसी गैस के मुकाबले उसके एक बटे एक लाख में भाग बराबर घनत्व वाली गैस, यानी कि नॉर्मल गैस से एक बटे एक लाख गुना हल्की गैस को बहुत नीचे तापमान पे ठंडा आपने किया तो कौन सी अवस्था प्राप्त होगी, पांचवी अवस्था। इसका नाम है बोस आइंस्टीन कंडेंसेट, शॉर्ट में कहते हैं बीईसी। इसका नाम रखा गया है किसके नाम पर, भारतीय वैज्ञानिक सत्येंद्रनाथ बोस और जर्मन अमेरिकी वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन के नाम पर। साफ साफ लिखा है, सामान्य वायु के घनत्व के एक लाखवें भाग के बराबर घनत्व वाली गैस को अत्यधिक निम्न तापमान पर ठंडा करने पर यह अवस्था प्राप्त होती है। अब ये अवस्था कितनी जटिल है, इस अवस्था को प्राप्त करना कितना मुश्किल है, आप समझिए कि 2001 में, 2001 में तीन वैज्ञानिक थे अमेरिका के, उन वैज्ञानिकों ने इस अवस्था को प्राप्त करने में सफलता हासिल की। इस अवस्था का कॉन्सेप्ट दे गए थे ये दोनों, बोस और आइंस्टीन। इन्होंने ये अवस्था प्राप्त नहीं की थी, इन्होंने बताया था कि ये एक अवस्था ये भी हो सकती है। और लेकिन इस अवस्था को प्राप्त किया गया सन 2001 में। तीन वैज्ञानिकों ने इसको प्राप्त किया लैब में। भैया मुश्किल तो हो गई ना कि हवा से भी एक बटे एक लाख, भाई किधर से लाएगा इतनी हल्की गैस, फिर ठंडा करेगा उसको, तब अवस्था पांचवी प्राप्त होगी। अब इस अवस्था को जब प्राप्त कर लिया तो इस अवस्था को प्राप्त करने का मतलब है कि ब्रह्मांड के रहस्यों से पर्दा उठाने में सफलता। तो भैया उन तीनों वैज्ञानिकों को नोबेल मिल गया। नाम लिखा है सामने एरिक ए कॉर्नेल, वुल्फगैंग कैटरले और कार्ली वेमन। तीन नाम आपके सामने लिखा है, एरिक ए कर्नेल, वुल्फगैंग कैटरले और कार्ली वेमन। इन तीनों को इस अवस्था को प्राप्त करने के लिए नोबेल मिल गया। आप जानते हो नोबेल कितना बड़ा पुरस्कार है। तो आपने देखा पांचों अवस्थाएं। फिजिक्स के अंदर हम अध्ययन करते हैं काय का, प्रकृति के नियमों का और प्राकृतिक घटनाओं के कारणों का अध्ययन करते हैं। इसके अलावा द्रव्य और ऊर्जा के संबंधों का अध्ययन करते हैं, उनकी बहुत सारी क्रियाओं का अध्ययन करते हैं। आपने देखा द्रव्य की तीन अवस्थाएं, ठोस, द्रव, गैस, चौथी अवस्था प्लाज्मा, पांचवी अवस्था बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। अब बात करते हैं ऊर्जा क्या है। देखिएगा ऊर्जा, एनर्जी, ऊर्जा में कार्य करने की क्षमता होती है। कोई भी ऊर्जा होगी कोई ना कोई कार्य करेगी, है ना। विद्युत ऊर्जा कोई ना कोई कार्य कर रही है, प्रकाश ऊर्जा कोई ना कोई कार्य कर रही है, ध्वनि ऊर्जा कार्य कर रही है ना। मैं बोल रहा हूँ आप सुन रहे हैं तो ये कार्य है कि नहीं है। यांत्रिक ऊर्जा कार्य करेगी नहीं करेगी कि मैंने ये उठा लिया तो यांत्रिक ऊर्जा कार्य करेगी। तो ऊर्जा अर्थात एनर्जी में कार्य करने की क्षमता होती है। पहली चीज़, ऊर्जा या तो शक्ति है या शक्ति का सोर्स है। ऊर्जा या तो पावर है या पावर का सोर्स है। ऊर्जा को हम देख नहीं सकते। क्या प्रकाश देख सकते हो आप? नहीं ना। आपको लग रहा है देख सकते हो? नहीं। प्रकाश की वजह से आप ये देख पा रहे हो, क्योंकि प्रकाश इस पर पड़ रहा है तो ये दिखाई दे रही है। प्रकाश आपको दिखाई नहीं, गलतफहमी मत रहना, प्रकाश नहीं दिखता। प्रकाश दिखता तो अंतरिक्ष में दिखाई देता। पढ़ेंगे आगे तो आपको ऊर्जा दिखाई नहीं देगी, ऊर्जा का अनुभव कर लोगे। मैं बोल रहा हूँ आपको, क्या आप मेरी ध्वनि दिखाई दे रही है ऐसे आपकी तरफ बह के आ रही हो? केवल आपको समझ में आ रहा है कि हाँ ध्वनि आ रही है। तो ऊर्जा शक्ति है या शक्ति का कोई सोर्स है। ऊर्जा में कार्य करने की क्षमता होती है। ध्यान रखिएगा 1905, वर्ष 1905, आगे आगे बात करेंगे। वर्ष 1905 से पहले ऊर्जा को और द्रव्यमान को अलग-अलग समझा जाता था कि भैया ये दोनों अलग हैं, ये अलग है, ये अलग है, सही है ना। तभी आगे भैया अपने कौन, आइंस्टीन आ गए और एक फार्मूला दे गए ई बराबर एम सी स्क्वायर। सबने पढ़ा होगा, हर हाल में पढ़ा होगा, ठीक है ना। ई बराबर एम सी स्क्वायर दे गए। ई का मतलब क्या है, एनर्जी, एम का मतलब क्या है, द्रव्यमान, और सी का मतलब है प्रकाश की चाल, सही है ना, प्रकाश की चाल। ये फॉर्मूला दे के इन्होंने सिद्ध किया, किसने, आइंस्टीन ने सिद्ध किया कि अगर ऊर्जा है तो ऊर्जा से द्रव्यमान प्राप्त किया जा सकता है, या द्रव्यमान आपके पास है तो द्रव्यमान से ऊर्जा प्राप्त की जा सकती है। यानी कि ऊर्जा द्रव्यमान एक ही बात है, एक ही वस्तु के दो अलग अलग रूप हैं। फॉर्मूला दे दिया उन्होंने क्या कि आपके पास एनर्जी है तो आप द्रव्यमान प्राप्त कर सकते हो, द्रव्यमान है तो एनर्जी प्राप्त कर सकते हो। एग्जाम्पल समझ लो, परमाणु बम या हाइड्रोजन बम। परमाणु बम आपने क्या किया, परमाणु बम फोड़ा, तो परमाणु बम के अंदर कोई ना कोई न्यूक्लियर मटेरियल होता है नहीं होता है, कोई रेडियो एक्टिव पदार्थ होता है नहीं होता है। अब वो क्या करते हैं, उसके परमाणु आपस में, अब परमाणु बम की बात करें तो परमाणु बम में क्या होता है, नाभिकीय विखंडन, और हाइड्रोजन बम की बात करें तो नाभिकीय संलयन। तो क्या हो रहा है, परमाणु या तो टूट रहे हैं या जुड़ रहे हैं। तो उनसे क्या हो रहा है, अगर दो परमाणु टूटा, एक परमाणु टूटा दो में, तो जो बीच का द्रव्यमान है वो एनर्जी में बदल गया, या दो परमाणु जुड़े हाइड्रोजन बम में तो जो बीच का द्रव्यमान गैप हुआ वो कायम बदल गया एनर्जी में। यानी कि परमाणु बम या हाइड्रोजन बम, इसमें क्या हो रहा है, द्रव द्रव्यमान से क्या प्राप्त हो रही है, ऊर्जा। जैसे आपने क्या किया, आपने एक पटाखा लिया, पटाखे के अंदर क्या बारूद है, बारूद वगैरह तो भरा है ना, आप लाते हो ना उस पर सुतली बम लेके आते हो ना, बहुत मोटा हरा वाला, तो वो आप जब फोड़ते हो उसमें बारूद है, और वो बारूद जब फूटती है तो क्या निकलती है, ऊर्जा निकलती है ना। अगर गलती से आपके हाथ में, अब देखा ना छोटे छोटे पटाखे बच्चे ऐसे जला जला के फेंकते हैं, और आपके हाथ में अगर फट जाए तो क्या होता है, इसका मतलब क्या, उसके अंदर क्या था, द्रव्यमान था ना, और वो फटा तो क्या निकली, ऊर्जा, और ऊर्जा ने क्या करा, आपकी उंगली गायब कर दी, तो द्रव्यमान से क्या बन गया, ऊर्जा। दूसरा एग्जाम्पल, ऊर्जा से द्रव्यमान कैसे बनेगा, सही है ना, द्रव्यमान से ऊर्जा समझ गए। अब ऊर्जा से द्रव्यमान कैसे बनेगा, तो भैया पेड़ पौधे क्या कर रहे हैं, सूरज से ऊर्जा ले रहे हैं और ऊर्जा से क्या बना रहे हैं, खाना। तो खाना जो क्या है, द्रव्यमान है ना, तो ऊर्जा से क्या बन गई, द्रव्यमान। तो आइंस्टीन ने सिद्ध किया द्रव्यमान से ऊर्जा और ऊर्जा द्रव्यमान बन सकता है। तो ऊर्जा के आपने विभिन्न रूप देखे, ऊर्जा क्या है यह देखी, पदार्थ की चारों पांचों अवस्थाएं देखी, फिजिक्स में काय का अध्ययन करते हैं ये देखी। ये लेक्चर यहीं समाप्त। लेक्चर कैसा लगा ज़रूर बताएं, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाल वाला बटन है उस पर दबा दें, बेल आइकन भी दबा दें। और अगले में हम मापन की बात करेंगे, राशियों की बात करेंगे। बहुत समस्या है भैया कि सदिश और अदिश क्या होती है, पल्ले ही नहीं पड़ती है। आराम से पढ़ाऊंगा, आफत से नहीं पढ़ाऊंगा। जल्दी में है, बहुत जल्दी पढ़ा दो सर, ख़त्म कर दो, जादू कर दो चार दिन में। बहुत से चैनल हैं, बहुत सी जगह जादू होता है, वहाँ जाएँ, बहुत सुकून से बहुत आराम से पढ़ाऊँगा कि किसी भी लेवल के एग्ज़ाम में आप जाएँ तो आपको दिक्कत ना हो। मेरे ऑफलाइन बच्चों को पता है कि मैं कुछ भी छोड़ता नहीं हूँ, डिटेल में पढ़ाता हूँ, चाहे चार दिन एक्स्ट्रा लग जाएँ। इसके नोट्स चाहिए, मैसेज करें, ठीक है, बाय बाय, ओके।